चैप्टर 11 है input output in C console input output इसका आउटपुट क्या होगा इस प्रोग्राम का? एक कैरेक्टर एरे लिया हमने, जो भी इसमें लिखा हुआ है। फिर हमने S परसेंट एस से शो किया S3 किया और M परसेंट एस थ्री किया और सब परसेंट एस से किया। क्या क्या होगा? इसको देखने से लगता है कि एस में सारा आना चाहिए। S3 यानी कि zero one two three M percent यानी कि इसका एड्रेस आना चाहिए, ऐसा कुछ। तो अब देखिए कि जब हम ये करेंगे, पहले मैं इसका बता देता हूँ। एस में तो कोई दिक्कत नहीं है, सारा का सारा आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत। अब हमने क्या किया कि जब हम एस थ्री पे गए एस थ्री जो है वो एक एक स्पेसिफिक आपको वैल्यू दे रहा है या स्पेसिफिक आइडेंटिटी या एलिमेंट दे रहा है, लेकिन आप इसको प्रिंट एफ करा रहे हैं परसेंट एस से, जो कि स्ट्रिंग लेगा, इसीलिए और एस थ्री यहाँ पर आपको एक गार्बेज वैल्यू दिख, कोई भी हो सकती है। और जब एम परसेंट एस थ्री कहेंगे तो अब आप यहाँ पर पहुंच रहे हैं, देखिए अगर मैं यहाँ से गिनूं तो जीरो वन टू और थ्री, थ्री मतलब डब्ल्यू पे आ गए, एम परसेंट आ गए, मतलब यहाँ से परसेंट एस, डब्ल्यू से यहाँ तक ये दिखाएगा व्हाट द हेक. अगला है परसेंट एस से प्रिंट करना है ये कंटेंट और ये कंटेंट, तो क्या दिखाना चाहिए? दोनों दिखा देगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। कैरेक्टर हमने यहाँ पर एक एरे लिया जो पॉइंटर है और इसमें हमारे पास कितनी कितने कंटेंट है, एक दो तीन चार पांच। अब हमने क्या किया, जीरो से लेकर चार तक यानी पांच एलिमेंट है, पांच चलाया और कैरेक्टर एरे लिया, यानी कि एक पूरा का पूरा एक एरे है। और फिर हमने क्या किया, percent S M I, zero से लेकर जीरो, पहले जीरो मतलब ये दिखाई देगा, एम जीरो, एम वन पे ये दिखाई देगा, इस तरीके से। तो आपको ये सारे कंटेंट दिख जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट बात है इसमें कि इस तरीके से बनाएंगे तो आप ये सारे मैनेज कर सकते हैं, हैंडल कर सकते हैं। एक कैरेक्टर एरे लिया ये वाला, इसमें i इक्वल टू जीरो से शुरू किया और आपने कहा जब तक पी आई स्लैश जीरो तक नहीं पहुंच जाए, स्लैश जीरो आपका यहां पर होता है, लास्ट में रखा होता है, आप पुट सी एच करिए, पुट कैरेक्टर, यानी जो भी पी आई आता रहे उसको पुट, पुट कैरेक्टर करते रहिए, आई प्लस प्लस बढ़ाते रहिए। यहां जाएगा P zero, P one, P two, ऐसे करके एक एक करके दिखाते रहेंगे। स्लैश जीरो पे जैसे आएंगे तो हम बाहर आ जाएंगे। एरर्स आपको बतानी है, जैसे यहाँ पर कैरेक्टर आपने दो एरे लिए, आपने कहा कि enter name of your favourite footballer, percent S में ले लिया और आपने पुट एस किया एंटर योर प्रोफेशन, और परसेंट एस में आपने एम परसेंट प्रोफ जीरो में ये कंटेंट रख दिया। इसमें कोई भी एरर नहीं। बस बात यह है कि जब स्कैन ऑफ परसेंट एस में नाम करेंगे तो अगर नाम आप दो शब्दों का, जैसे आप लीजिए डोनाल्ड ट्रंप, तो डोनाल्ड और ट्रंप के बीच में आप जगह देंगे तो केवल डोनाल्ड प्रिंट होगा, डोनाल्ड ट्रंप प्रिंट नहीं होगा, ट्रंप छूट जाएगा। एंटर योर प्रोफेशन में भी यही काम होगा, जीरो से शुरू करेंगे, अब ये जाएगा आपके एक्चुअल लोकेशन पे जो प्रोफ पॉइंट कर रहा है। क्या है आपका मैसेज और आपने कहा एंटर एनी मैसेज, परसेंटेज में आपने मैसेज दे, जो भी आप कंटेंट देंगे परसेंटेज में मैसेज दे दी। अब देखिए गेट एस में परसेंट एस लगा हुआ है, जो परसेंट एस स्पेसिफायर है वो गेट एस के साथ यूज नहीं होता, ये स्कैनएफ के साथ यूज होता है। गेट एस में आपको इसकी जगह केवल आप मैसेज कर देंगे तो काम चलेगा। क्या की है, प्रेस एंटर आपने कहा पुट एस, स्कैन किया परसेंट सी से एम परसेंट की। अब पुट एस से आप कह रहे हैं ये प्रिंट करिए और सी से आप एम परसेंट की दे रहे हैं, इसमें कोई एरर नहीं है। लेकिन ध्यान रखिएगा पुट एस की जगह आप गेट सी एच करते तो ज्यादा बढ़िया रहता। आपने क्या एरे लिया, viruses atlas, percent S percent S M percent S zero ये दिखाना चाहते हैं और एम परसेंट एस फाइव दिखाना चाहते हैं, तो क्या क्या आएगा देखिए। वैसे आपको पता है क्या आएगा, जीरो से यहां से शुरू करेगा ये और फाइव से zero one two three four five, मतलब ई एस से लेकर यहां तक दिखा देगा, तो कोई एरर नहीं है इसमें। अगला है आपने एक कैरेक्टर पॉइंटर लिया, जीरो से पांच तक गए या जीरो से बेसिकली ये चार चलेगा, zero one two three four जो कि पांच होते हैं, और आपने कहा परसेंट एस से प्रिंट कर दीजिए मेस आई। अब इसमें आई को आपने डिफाइन तो किया नहीं, इसके बाद ये ये तो एक एरर हो गई। जब हम एरे ऑफ पॉइंटर यूज कर करते हैं, array of pointer to string, इसका मतलब है कि ये चीज को आपको इनिशियलाइज करना पड़ता है सबसे पहले, इससे पहले कि इसको हम यहाँ यूज कर सकते हैं। ये इनिशियलाइजेशन नहीं हुआ है। यहाँ पर इंट है, फ्लोट है, आप परसेंट डी से परसेंट एफ से प्रिंट कराना चाह रहे हैं स्कैन एफ, तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। बस दिक्कत ये है कि ये जो स्लैश एन आपने बीच में दिया है ना, ये कुछ करेगा तो है। स्कैन एफ के अंदर स्लैश एन का जो फॉर्मेट स्पेसिफायर है उसके अंदर स्लैश एन का कोई औचित्य नहीं है। आंसर द फॉलोइंग में टू रिसीव द स्ट्रिंग ये वाली एक एरे आपका कैर एस टी आर ये है, कौन सा फंक्शन आपको यूज करना है, कौन सा करेंगे? एक तो ये कैरेक्टर स्ट्रिंग है, सौ है इसमें, और ये पूरा का पूरा यूज करना है। अब इसके बीच में आपके पास स्पेसेस हैं, तो क्या स्कैनएफ से कर पाएंगे? ये गेट कैरेक्टर करता है एक एक करके, ये एफ गेट किसी स्ट्रिंग में करता है, तो इसका उत्तर जो है वो गेट एस है, सबसे बेहतरीन गेट एस, यही काम करेगा इस। Which function would you use if a single key is to be received from the keyboard? Single key करनी है तो आप सिंपल गेट सी एच ई कर सकते हैं, गेट कैर भी कह सकते हैं वैसे, लेकिन गेट सी एच ई से वो इको भी कर देगा। If an integer is to be entered through the keyboard which function would you use? Integer करना है तो उसके लिए क्या करेंगे? उसके लिए आप स्कैन एफ करेंगे, क्योंकि ये जो तीनों फंक्शन है बाद वाले, ये स्ट्रिंग के साथ हम डील करते हैं, या स्ट्रिंग के साथ नहीं कैरेक्टर के साथ, ये भी कैरेक्टर एरे के साथ करता है, ये ये कैरेक्टर कैरेक्टर के साथ करता है, लेकिन मैं बताऊं इंटरनली कैरेक्टर इंटीजर सेम ही होते हैं, इसीलिए पहले इस क्वेश्चन के लिए तो ये आंसर है, लेकिन अगर और ऑप्शन दिए जाए, क्वेश्चन थोड़ा सा अलग करके पूछा जाए तो इसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। If a character string is to be received through the keyboard which function would work faster? कौन सा तेज काम करेगा? अगर आपको कैरेक्टर स्ट्रिंग कीबोर्ड से लेनी है तो इसका उत्तर है गेट एस, क्योंकि स्कैनएफ में आपके आपने देखा होगा कि फॉर्मेट स्पेसिफायर होते हैं अलग अलग, यानी कि इसका प्रॉपर फॉर्मेट है जो कि फंक्शन जितना अंदर पैरामीटर लेगा उस पैरामीटर को ले, जितने ज्यादा पैरामीटर लेगा उतना ज्यादा वो काम करेगा। What is the difference between get char, f get char, get C H and get C H E? इसमें क्या क्या अंतर है? सारे के सारे कीबोर्ड से एंट्री लेने के काम में आते हैं, लेकिन कुछ इसमें बहुत ही माइनर डिफरेंसेस हैं। जैसे गेट सी एच है, ये कैरेक्टर लेगा कीबोर्ड से, उसको स्क्रीन पे नहीं दिखाएगा, बस ले लेगा। यहीं पर अगर मैं ई लगा दूं या गेट सी एच ई कर दूं तो ये कैरेक्टर कीबोर्ड से लेने के बाद इसको इको भी कर देगा स्क्रीन। फिर गेट कैर, ये क्या करेगा? ये भी कैरेक्टर लेगा कीबोर्ड से, लेकिन इसके बाद आपको एक एंटर हिट करना पड़ेगा, ये आपको करना पड़ेगा हर एक कैरेक्टर के बाद। एफ गेट कैर क्या करेगा? इसका काम गेट कैर जैसा ही है, गेट कैर मैक्रो है और ये जो है एक फंक्शन है, this is a macro, this is a function. The format string of a printf function can can contain, जो प्रिंटफ में जो फॉर्मेट स्ट्रिंग है उसमें क्या क्या हो सकता है, इसको देखिए। इसमें पहले का उत्तर सही है, यानी कैरेक्टर होगा, कन्वर्जन स्पेसिफिकेशन, एस्केप सीक्वेंस और फील्ड विड्थ स्पेसिफायर in a printf function क्या करता है? फील्ड विड्थ, जैसे आपने मान लीजिए टेन एस दे दिया ऐसे करके, या आपने कहा कि मुझे इतनी विड्थ चाहिए, जैसे टेन पॉइंट वन कर दिया, टेन पॉइंट वन एफ कर दिया, तो क्या देगा ये? ये आपको बताता है कितने कॉलम्स आपको यूज़ करने हैं ताकि आप प्रिंट कर सके नंबरों को। और जब आप कॉलम को यूज़ के प्रिंट करते हैं तो आपको बहुत अच्छा सा दिखाई देता है, जैसे उसको दिखना चाहिए। जैसे अगर आप कॉपी पेन लेके करेंगे तो जैसा आप दिखाना चाहिए। आंसर द फॉलोइंग, दो फंक्शन एक्स गेटेस और एक्स पुटेस आपको लिखने हैं जो गेटेस और पुटेस की तरह काम करें। तो एक्स गेटेस और एक्स पुटेस हम एसटीडीओ और कोनियो को इंक्लूड करेंगे। यहाँ आपने कैरेक्टर एरे दे दिया, फिर क्लियर क्लियर स्क्रीन वगैरह करके आपने यहाँ पर एक्स पुटेस किया। पुटेस क्या करता है कि जो भी चीज है उसको दिखाता है, जो कंटेंट आप इसमें डालेंगे। एक्स गेटेस क्या करेगा, ये जो भी चीज है उसको लेगा। तो इसने कहा एंटर सेंटेंस, ये स्क्रीन पे दिखाई देगा, आप सेंटेंस अपना डाल देंगे और वो ये एक्स गेटेस के थ्रू दिख जाएगा। प्रिंट कर देंगे इसको एक डबल स्लैश एन को और एक्स पुटेस से, क्योंकि आपने यहाँ पर एंटर स्ट्रिंग किया, इसकी जगह अगर आप सेंट डाल देंगे यहाँ पर तो ये इसको प्रिंट भी कर देगा और आप बाहर आ जाए। अब हमारा जो मेन कंसर्न है वो एक्स पुटेस और एक्स गेटेस को बनाने का है। तो एक्स पुटेस में क्या करेंगे, पुटेस क्या करता है, जो भी कंटेंट इसके अंदर आप देंगे, जैसे आपने कैरेक्टर पॉइंटर दिया और उसको आपको दिखाना है, तो जब तक यहाँ जब तक ये पॉइंटर एस रहेगा आप पुट सी एच कर दीजिए, पुट कैरेक्टर एक एक कैरेक्टर और एस को बढ़ाते रहिए। यानी कि आपने अगर इस तरीके से लिया, आप यहाँ से शुरू कर रहे हैं, आप जानते हैं कि जो नाम होता है एरे का वही पहला एलिमेंट होता है, पहले एलिमेंट का एड्रेस होता है। पुट सी एच आपने किया तो पहला एलिमेंट प्रिंट हो जाएगा, स्टार एस मतलब वैल्यू एट दिस एड्रेस. फिर एस प्लस प्लस कर दिया तो ये यहाँ चला गया, यहाँ का कंटेंट दिखा देगा, तो एक एक करके ये सारे दिखा देगा। ऐसी एक्स गेट एस की बात करें तो ये आपका ये तो लेता है, है ना, पुट पुट करें जो जो चीज आप करेंगे। गेट एस क्या करेगा, गेट एस का काम ये है, जैसा गेट एस करता है वैसे ही हम एक्स गेट एस लिखने वाले हैं। तो हमने इंटीजर दिया, एक कैरेक्टर दिया, आप कहें आप जीरो से 98 तक जाएँगे और एक एक कैरेक्टर हम सी एच में ले लेंगे। अगर सी एच जो कैरेक्टर है वो आपका कैरेज रिटर्न आता है तो लास्ट में आप स्लैश जीरो डाल दीजिए, ब्रेक कर। अगर ये बैक स्पेस आता है तो ये बी प्रिंट करके बैक स्पेस प्रिंट करके एक आई को भी माइनस कर दीजिए, एस, एस को भी माइनस कर दीजिए, क्योंकि आपको एक एक पीछे जाना है। अगर कैरेक्टर आता है सी एच स्टार एस, मतलब एक कैरेक्टर आता है, इन दोनों के अलावा ये आता है, तो आप एस प्लस प्लस कर दीजिए, ये आपको गेट करना है, मतलब कंटेंट को आप गेट कर रहे हैं, क्योंकि यूजर ये भी डाल सकता है, यूजर ये भी डाल सकता है, यूजर आपका, क्योंकि जब हम कुछ टाइप करते हैं तो हम इसमें अपना स्लैश टी भी देते हैं, टैब भी देते हैं और स्पेस भी देते हैं। तो ये कैरेज रिटर्न मतलब एंटर कर दिया किसी ने तो आप ये लास्ट में स्लैश जीरो डाल दीजिए। अगर बैक स्पेस किया किसी ने, किसी, किसी ने पीछे भी पीछे कर दिया तो उस बैक स्पेस में आप पीछे गए तो ये दोनों आपको माइनस करने पड़ेंगे। और यहाँ पर एस प्लस प्लस करते करते अगर ये दोनों के अलावा दिया है तो दिखा इसको सबको ले ली। आपको फंक्शन लिखना है गेट इंट, ये रिसीव करेगा एक न्यूमेरिक, न्यूमेरिक स्ट्रिंग कीवर्ड से, इसको कन्वर्ट कर देना है इंटीजर नंबर में, रिटर्न कर देना है इंटीजर को जो फंक्शन इसको कॉल कर। एग्जाम्पल यूसेज यहाँ दिखाया गया है कि एक इंटीजर है, आप गेट इंट लिखना चाहते हैं और जो गेट इंट जो भी आप इंटीजर लेंगे उस ए को असाइन कर दीजिए, उसको प्रिंट कर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सेम चीज करेंगे, थोड़ा सा और इसको अच्छा बना देते हैं। एक फंक्शन हम लिख रहे हैं गेट इंट, इसमें हमने ए ले लिया, क्लियर स्क्रीन कर दिया, कहा कि आप एक न्यूमेरिक स्ट्रिंग डालिए। न्यूमेरिक स्क्रीन स्ट्रिंग जो ली जाएगी गेट इंट द्वारा वो ए को असाइन कर दी जाएगी। हम बताएँगे कि आपने ए एंटर किया है, उसके बाद हम बाहर आ जाएंगे। तो गेट इंट कैसे होगा ये आप देखें। यहाँ पर सबसे पहले हमने एक स्ट्रिंग लिया, हमने कहा कि इसकी जो लेंथ है हम स्पेसिफाई कर देते उसके बाद हमने कुछ वेरिएबल बनाए, हमने आई ज़ीरो से शुरुआत की, हम पाँच तक जाएँगे और हर बार गेट सी एच करके हम स्ट्रिंग में डालेंगे, डालते रहेंगे गेट सी एच कर। जैसे ही यूज़र ने कहा कि हम एंड कर रहे हैं इसको, हम इसमें स्लैश ज़ीरो डाल के ब्रेक कर देंगे। तो क्या करेंगे, एक एक हम कॉन्टेंट यहाँ लेते चले जा रहे हैं गेट सी एच। जैसे मैंने बताया इंटीजर और कैरेक्टर एक ही बात होती है, इंटरनली इंटीजर और कैरेक्टर एक ही तरह डील होते हैं, बल्कि कैरेक्टर इंटीजर की तरह डील होता है। ये कैरेक्टर है क्या, बैकग्राउंड में तो एस्की नंबर है, एस्की नंबर है, आपके इंटीजर ही होता है। तो जब तक डालते रहेंगे तब तक ये इसमें लेता रहेगा। अगर आखिर में इन्होंने कैरेज रिटर्न डाल दिया, मतलब एंटर कर दिया, तो इसका मतलब ये है कि ये इन्होंने स्ट्रिंग खत्म कर दी, उस जगह स्लैश जीरो डाल। अब एस टी आर यदि बैक स्पेस है तो एक जरा पीछे चले जाइए, आई माइनस माइनस, इस बैक स्पेस को प्रिंट कर दीजिए, अदरवाइज आई प्लस प्लस एक एक बढ़ाते रहिए। अब वैल जीरो है, के इक्वल टू वन है, जे आप आई वन माइनस वन से शुरू करेंगे। अब आपको इसको कन्वर्ट करना है न्यूमेरिक वैल्यू में, क्योंकि आपने अभी स्ट्रिंग ले ली। स्ट्रिंग ली है तो हम क्या करेंगे कि स्ट्रिंग से माइनस फोर्टी एट करेंगे, क्योंकि जो नंबर होता है इसमें, आप अगर आप देखें एस की वैल्यूज, तो जो नंबर्स आते हैं जीरो टू आपके नाइन तक, वो आपको इससे कम मिलेंगे, 48 कम मिलेंगे आपके स्ट्रिंग्स। तो हम 48 में इसको माइनस करेंगे, इंटू के करेंगे, जो भी एक वैल्यू आई आपकी के, और उसके बाद इस वैल्यू को वैल्यू से ऐड करके के को के से बढ़ाते चले जाएँगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास जैसे मान लीजिए 231 किसी ने एंटर किया, तो सब सबसे पहले हम वन लेंगे, फिर इसको मल्टी, मल, जो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन, वन, उसके बाद थ्री को लेना है तो थ्री को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टेन से, तभी जोड़ेंगे तो इकतीस आएगा, तो three into ten plus one. अब आपको टू हंड्रेड भी चाहिए तो टू लेंगे, टू इंटू हंड्रेड करेंगे, वही हम, हमने यहाँ पर काम किया हुआ है ना। और उसके बाद फाइनली वैल्यू रिटर्न कर। पहला है कि एरर आपको निकालने हैं, तो इसमें एरर क्या है एक एक करके देखिए। S T D I O dot H इसमें इंक्लूड करना पड़ेगा, अगर नहीं, अगर इस तरीके से दिया है कोड स्निपेट तो बता सकते हैं कि S T D I O dot H चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें S T D I O dot H में है। फिर ये एफ पुट एस में दो आपके आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, तो S T D I O dot H, F put S में दो आर्ग्यूमेंट चाहिए, और यहाँ पर क्योंकि एफ गेट एस यूज कर रहे हैं आप, तो यहाँ पर एंड ऑफ फाइल नहीं चलेगा, यहाँ पर नल चलेगा, यहाँ पर नल लिखना पड़ेगा। यहाँ पर इसी तरीके का एक है, यहाँ पर गेट एस यूज किया है, गेट एस में यहाँ तीन चाहिए होते हैं, इसीलिए सबसे पहले तो एफ गेट एस में आप ये देखिए कि तीन आर्ग्यूमेंट होने चाहिए, यहाँ पर दो ही आर्ग्यूमेंट है। साथ में जब एफ गेट एस यूज करते हैं तो आप एंड ऑफ फाइल नहीं यूज करेंगे, यहाँ पर आप नल यूज करेंगे, नल शुड बी यूज्ड। बाकी S T D I O dot H तो इसमें लगना चाहिए। इसी तरीके से एक और कोड का स्निपेट है, जब आप एफ स्कैन एफ कर रहे होंगे, पहली चीज तो S T D I O dot H होना चाहिए, और उसके बाद एंड ऑफ फाइल यूज करेंगे। यहाँ पर जब F, F S, F scan F use करते हैं तो यहाँ पर अगर एंड ऑफ फाइल पता करना है तो आप ई ओ एफ यूज करेंगे, 26, ये ASCII character. Is it necessary that a file created in text mode must always be opened in text mode for subsequent operation? Yes, अगर एक फाइल आपने टेक्स्ट मोड में की है तो टेक्स्ट मोड में ही की जाएगी। ट्रू और फॉल्स बताना है। A file opened in binary mode and read using fgetc would report the same number of character in the file as reported by say some आप डायरेक्टरी कमांड या फिर अपने फाइल एक्सप्लोरर में देखेंगे तो ये सत्य है, क्योंकि आप बाइनरी मोड में कर रहे हैं और एफ, एफ गेट सी कर रहे हैं। While using the statement this f open my file dot C R, क्या होगा यदि my file dot C exist नहीं करती है और क्या होगा यदि वाकई में ये फ़ाइल एग्जिस्ट करती है? अगर ये एग्जिस्ट नहीं करती है तो ये जो एफ़ एफ़ पी के पास एफ़ ओपन नल रिटर्न कर देगा। यदि ये रिटर्न कर, अगर ये एग्जिस्ट कर रही है तो फिर ये लोड हो जाएगी मेमोरी में। जो फ़ाइल पॉइंटर है वो पॉइंट करेगा जो पहला कैरेक्टर है इस फ़ाइल में। What is the purpose of the library function f flush? इसका क्या काम है, पर्पस क्या है? पहले तो ये जो बफर होता है, जो खासतौर पे जो कीबोर्ड का बफर है उसको क्लीन करता है। एस टी डी I N होता है स्टैंडर्ड इनपुट, जो कि हमारा कीबोर्ड होता है। While using the statement this, अब यहाँ पर डब्ल्यू बी यानी कि राइट राइट बाइनरी है, तो अगर my file dot C exist नहीं करती है या एग्जिस्ट करती है तो क्या क्या होगा? पहली चीज, अगर ये फाइल, ये वाली जो फाइल देख पा रहे हैं आप, ये अगर एग्जिस्ट नहीं करती है तो क्योंकि राइट बाइनरी है तो ये अपने आप क्रिएट हो जाएगी। लेकिन यदि ये एग्जिस्ट करती है तो ये फाइल खत्म हो जाएगी, डिस्ट्रॉय हो जाएगी, एक नई फाइल क्रिएट होगी। A floating point array contains percentage marks obtained by students in an examination. To store these marks in a file marks dot c, in which mode would you open the file and why? तो इसका सीधा उत्तर ये है कि आप इसको बाइनरी मोड में ओपन करिए, क्योंकि ये बाइनरी मोड में फ्लोट केवल चार बाइट लेगा, जबकि अगर आप उसको टेक्स्ट में रखेंगे तो जितने आपके उसमें कैरेक्टर्स होंगे उस हिसाब से ये करेगा, right. Write a program which print out only those lines from a line which are containing more than 80 character. वो लाइनें जो 80 कैरेक्टर से ऊपर हैं उन्हीं को यह प्रिंट करेगा। और उसके बाद आपको ये भी बताना है कि ऐसी कितनी लाइंस हैं आपके पास। तो हम ये प्रोग्राम शुरू करेंगे। ये, ये लाइन है print out lines containing more than 80 characters, वो लाइन प्रिंट करेगा ये प्रोग्राम जो 80 कैरेक्टर से कैरेक्टर से ऊपर होंगी। S T D I O dot H, conio dot H include करेंगे। फाइल एक एफ एस करके, ये बेसिकली एक स्ट्रक्चर होता है, एक एफ एस आप बनाएँगे और उसके बाद हम यहाँ सोर्स और स्ट्रिंग, ये स्ट्रिंग आप देंगे। लाइन नंबर अभी हम शुरुआत कर रहे हैं एक से, फिर उसके बाद हम कहेंगे कि सोर्स फाइल का नाम दीजिए, इसको सोर्स में रख लेंगे। उसके बाद हम इसको ओपन करने की कोशिश करेंगे और अगर ये ओपन हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो नल, अगर ये नल आता है तो आप बाहर आ जाएँगे बता के कि ये, ये ओपन नहीं हो पाएगी। उसके बाद क्या करेंगे, एफ गेट एस यूज करेंगे और जो स्ट्रिंग है एसटीआर में, क्योंकि वहाँ पर आपने 200 का साइज दिया है, उसमें लेते चलेंगे, क्योंकि हमें चेक करना है कि क्या ये 80 से ऊपर है। उसको कैसे करेंगे कि जो एसटीआर में आ रहा है कंटेंट 200 का, मतलब क्योंकि 200 साइज में जो है, अगर हम स्ट्रिंग लेंथ चेक करेंगे एसटीआर की, अगर वो 80 से ऊपर आ जाती है तो इसको प्रिंट करा दीजिए लाइन नंबर और एसटीआर। लाइन नंबर कर दीजिए परसेंट डी से, एसटीआर कर दीजिए परसेंट एस से, और लाइन नंबर को एक बढ़ा दीजिए, line number is equal to line number plus one, ऐसे करके कर सकते हैं। लाइन नंबर आप ऐसे आप जीरो से भी शुरू कर सकते हैं, वहाँ पर जीरो से ज्यादा बेहतर रहेगा, एक कम दिखाएगा वो। वो लास्ट लाइन क्या होती है ना, क्योंकि जब हम स्ट्रिंग से डील करते हैं तब हम हमेशा वन से शुरू करते हैं और फिर फाइनली हम इसे एफ क्लोज कर देंगे। Write a program that will concatenate two files. दो फाइल है, एक ये फाइल है, एक ये फाइल है, दोनों को जोड़ना है। ये फाइल यहाँ पर आके आखिर में जुड़ जाएगी, यानी कि एक फाइल का कंटेंट दूसरे फाइल के कंटेंट में जोड़ देना है और उसके हिसाब से एक तीसरी फ़ाइल बन जाएगी। तो आप अगर आप अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे जाते हैं तो कॉनकैट आप लिखेंगे, साथ में आप सोर्स फ़ाइल देंगे और सोर्स वन है, टू है, इन दोनों को जोड़ के आप यहाँ पर टारगेट डॉट टी में रखने की कोशिश करेंगे, या और कुछ इस तरीके से मैं बताता हूँ आपको। तो इसके लिए प्रोग्राम लिखेंगे, कॉन्कैटिनेट करना है, जोड़ना है दो फ़ाइल को, S T D I O conio करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कमांड प्रॉम्प्ट पे चल रहा है तो A R G C argument count और A R G V argument variable. Count मतलब नंबर ऑफ ये जैसे यहाँ पर है एक दो तीन, इसी तरीके से आपका वेरिएबल हो गया एक ये, एक ये, एक ये, तीन ये वेरिएबल आएँगे, एक एफ एस वन, एक एफ एस टू और ये टारगेट। ये सोर्स इसके लिए एस वन, ये एस टू, इसके लिए हमने तीन यहाँ पर फाइल pointers बना लिए। एक हमारे यहाँ पर हम कैरेक्टर वेरिएबल ले लेते हैं। अब देखिए अगर आप आर्ग्यूमेंट चार नहीं है आपके पास, देखिए एक दो तीन चार, क्योंकि एक तो नाम होगा आपके प्रोग्राम का, दूसरा आपका पहली फाइल, दूसरी फाइल जिनको आप जोड़ेंगे और तीसरे में रखेंगे। तो अगर ये चार नहीं है तो आप बता देंगे कि इम्प्रॉपर आर्ग्यूमेंट है, प्रॉपर आप तरीका भी बता देंगे कि देखिए साहब ऐसे लिखेंगे तो काम बनेगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, पहली वाली को ओपन करेंगे A R G V one, जो आपने source one dot T X T ली है, उसको रीड मोड में ओपन करेंगे जब तक एंड तक ना, अगर ये बाई चांस ओपन नहीं हो पाती है तो आप बताएँगे देखिए साहब ये ओपन नहीं हो पा रही है, बाहर आ जाएँगे। इसके बाद आर्ग्यूमेंट we to पे जाएँगे, यानी कि सोर्स टू टी एक्स टी पे जाएँगे, इसको खोलने की कोशिश करेंगे, नहीं खुल पाए तो बताएँगे कि यहाँ पर ये खुल नहीं पा रही, एरर है, बाहर आ जाएँगे। इसके बाद तीसरी वाली को ओपन करेंगे, जैसी राइट राइट मोड में, देखिए इसको रीड मोड में, इसको रीड मोड में ओपन किया है, तीसरी वाली को हमने राइट मोड में ओपन किया है। अगर ये नहीं हो पाती है तो बता देंगे ये एरर है, बाहर आ जाएँगे। अब हमारा असली काम शुरू हो रहा है। क्या कर रहे हैं हम, एफ एस वन से गेट सी करके सी एच में डाल रहे हैं जब तक एंड ऑफ फाइल में ना पहुंचे, और पुट सी कर रहे हैं इसी कैरेक्टर को एफ टी में। ये काम हो गया। फिर एफ एस वन को बंद कर दीजिए, यानी कि आपने पहली फाइल का कॉन्टेंट उठाया, इस टारगेट में डाल दिया, मान लीजिए यहाँ तक आ गया। अब आप दूसरी फाइल उठाएँगे, यही काम यहाँ पर हुआ है, while C H is equal to get C F S two, जब तक एंड ऑफ फाइल, इसके एंड ऑफ फाइल तक ना पहुँच जाए, एक एक कैरेक्टर उठा उठा के यहाँ पर इस, इसके बाद डालना शुरू कर दीजिए। और उसके बाद जब डालेंगे, उसके बाद पुट सी मतलब सी एच जो भी आ रहा है कैरेक्टर यहाँ से, उसको आप एफ टी में यानी कि इसके बाद डालना शुरू कर रहे हैं, और उसके बाद इसको क्लोज कर दीजिए और इसको भी टारगेट वाली फाइल को भी क्लोज कर दीजिए। इस तरीके से आप कंबाइन करेंगे। एक फाइल में सी प्रोग्राम है, लेकिन किसी साहब की गलती के कारण उन्होंने कैपिटल में लिख दिया है, बड़ा प्रोग्राम है तो रीटाइप तो करवा नहीं सकते। एक यूटिलिटी लिख दीजिए जो प्रोग्राम को रीड करेगी और जो स्मॉल केस अप्रोप्रिएट जगह पे उसको स्मॉल केस में कन्वर्ट करके आपके टारगेट फाइल में डाल देगी। आपको एफ गेट एस और एफ पुट एस फंक्शन का उपयोग करना है। तो आपको करना क्या है, जो कैपिटल लेटर फाइल है उसको स्मॉल केस में कर देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, S T D O I, S T D I O और कोनियो ये आप इंक्लूड कर लेंगे। एक सोर्स बनाएँगे, एक टारगेट आपकी फाइल पॉइंटर बनाएँगे। यहाँ पर हमने एस टी आर एक कैरेक्टर बफर लिया या फिर एक तरीके से कैरेक्टर एरे लिया। ये सोर्स है आपका, ये टारगेट है। इसके साइज डिसाइड कर सकते हैं आप पहले ही। फिर आप यूजर से बोलेंगे सोर्स फाइल का नाम डालिए, गेटस हम फंक्शन यूज करके, मतलब गेटस के थ्रू हम इसका नाम ले लेंगे। अब इसको ओपन करने, करने की कोशिश करेंगे सोर्स को रीड मोड में। अगर ये ओपन नहीं होती तो बता देंगे कि एरर है। फिर आप टारगेट फाइल को ओपन करेंगे, टारगेट फाइल को नाम लेंगे और वो टारगेट में डाल देंगे। इसको ओपन करने की कोशिश करेंगे राइट मोड में। अगर ये नहीं हो पाती है तो ये एरर बता देंगे कि नहीं हो पा रही है, बाहर आ जाएँगे। लेकिन अगर सब कुछ सही है, दोनों फाइलें खुल गई हैं, तो आप क्या करेंगे, एफ गेट एस फंक्शन का यूज करेंगे। जब तक नल पे नहीं पहुँचते हैं, इस स्ट्रिंग में अस्सी अस्सी उठा के एफ एस से लेंगे और उसके बाद S T R lower function use करेंगे, S T R L W R, और इस हर एक एस टी आर को इसके अंदर पास करेंगे ताकि जो भी कंटेंट इसमें आ रहा है वो लोअर में चेंज हो जाए। जब ये लोअर में चेंज हो जाएगा तो एफ पुट एस इसी को उठा के लोअर में जो चेंज हो गया उसको टारगेट टारगेट में डाल देंगे, फिर सोर्स और टारगेट को बंद कर देंगे, आपका प्रोग्राम खत्म। Record input output low level disk input output, इसमें क्या एरर है इस प्रोग्राम में, बहुत ध्यान से देखिएगा क्या एरर हो रही है इसमें। पहली चीज तो हमेशा ध्यान रखिएगा एस टी डी I O की ये सब चीजें ना S T D I O dot में एच में है, तो ये सब आपको पहले देना पड़ेगा। फिर जो साइज ये इंक्लूड करने के बाद जो साइज ऑफ फंक्शन है ये वाला, ये एक वर्ड होता है इसमें, ये इसमें केवल जैसे साइज ऑफ आप कर रहे हैं, कोई आप एरे हो गया, या आपने कहा कि मैं किसी कैरेक्टर किसी फ्लोट के बारे में पता करना चाह रहा हूं, या मैं किसी इसका साइज पता करना चाह रहा हूं स्ट्रक्चर का, इस नेम्स का के लिए यहां साइज ऑफ में आप ध्यान रखिएगा कि ये नहीं हो पाएगा। यहां पर वन वर्ड होना चाहिए, केवल एक ही वर्ड हो सकता है, एरे नहीं डाल सकते आप। और एफ क्लोज ये आपने नहीं लिखा क्योंकि आप एफ क्लोज लिखेंगे तब एफ पी क्लोज होगा, क्लोज कुछ नहीं होता है। यहां पर देखिए क्या एरर है, कोई एरर दिख पा रहा है आपको? तो इसमें S T D I O dot H तो करेंगे करेंगे और साथ में एफ क्लोज यूज करेंगे इसके साथ, बाकी चीजें बिल्कुल ठीक चल रही हैं आप, क्योंकि यहां पर बाकायदा आपने इसका साइज दे दिया है और अब जब वन वर्ड आ जाएगा तो यहां पर आप इसको नेम में यूज कर सकते हैं। F C N T L, क्योंकि इसमें आप कुछ फंक्शन यूज करना चाहते हैं, तो क्या इसके प्रोग्राम में कोई आपको एरर दिख रही है? इसमें क्या है कि आपने जब F C N T L dot H use किया, इसका मतलब आप कोई ना कोई चीज ऐसी यूज करना चाह रहे हैं, तो ये जो रीड ओनली है इसको आप यूज करेंगे इस आर की जगह। यहां पर ये आर नहीं यूज होगा क्योंकि आप यहां पर जो कंट्रोल है, फाइल के कंट्रोल फंक्शन है वो यूज करना चाह रहे हैं। तो ओपन आप जब कर रहे हैं तो यहां पर आप आर की जगह O R D underscore R D only use करेंगे। एक और चीज है इसमें, ये ओपन और क्लोज यहाँ इस तरीके से चलेगा, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर भी आप एफ ओपन कर रहे हैं, आप अब यहाँ पर एफ ओपन कर रहे हैं तो ये एक तो स्टैट डॉट एच ये आपको इंक्लूड करना पड़ेगा। एफ ओपन की जगह आप केवल ओपन यूज करेंगे और यहां पर आप O underscore R D only, इसी जगह ओ अंडरस्कोर बाइनरी इसको यूज करना है। क्लोज ठीक है, बाकी सब ठीक है। तो ये कुछ आपने और सवालात लिए आपके file input output in C. बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।